Hello students, welcome to my channel Learn with Lalita. तो स्टूडेंट्स, आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ class 3 का IMO का previous year paper. Okay students, and इसमें आज हम इसका section 1 logical reasoning solve करेंगे। ओके स्टूडेंट्स, तो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखेंगे students, which figure comes next in the given pattern. ये जो हमें पैटर्न दिया हुआ है आप यहाँ पर देखेंगे तो इस पैटर्न में नेक्स्ट फिगर कौन सा आएगा। ओके, तो यहाँ पे आप देखेंगे कितने हैं, 2 बॉक्स हैं एंड यहाँ पे 4, यहाँ पे 6, 2 4 6, यहाँ पे कितने बॉक्स आने चाहिए, 8। तो यहाँ पे स्टूडेंट्स 8 बॉक्स किसमें हैं देखेंगे तो डी में, 1 2 3 4 5 6 7 8। ओके स्टूडेंट्स, तो 8 बॉक्स हमारे किसमें हैं, ऑप्शन डी में। ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे students, there is a 4 in my 100 place, means 100 के प्लेस पर क्या है, 4। तो हम यहाँ लिख लेंगे 100 tens ones. Okay, there is 4 in my 100 place, 100 के प्लेस पर क्या है, 4। There is a 7 in my ones place, ones के प्लेस पर क्या है, 7। There is a 5 in my tens place, tens के प्लेस पर क्या है, 5। ओके स्टूडेंट्स, तो ये हमारा नंबर क्या बन गया, which number am I. Which number am I means वो नंबर कौन सा है स्टूडेंट्स, क्या नंबर बना है हमारा, 457। ओके स्टूडेंट्स, तो ये ऑप्शन में हम देख लेंगे 457 कहाँ पर है। ये देखिए ए में, ए है हमारा, हमारे आंसर से मैच कर रहा है 457, तो इसका राइट आंसर क्या है, ए 457। नेक्स्ट देखेंगे question number 3, Ranbir made the number pattern shown below, 33, 29, 25, 21, 17। यहाँ है question mark. Which number should be next in the Ranbir pattern. Ranbir ने जो रणबीर ने जो ये पैटर्न बनाया है इसमें नेक्स्ट नंबर स्टूडेंट्स कौन सा आना चाहिए। तो आप क्या करेंगे, इस पैटर्न को ध्यान से देखेंगे स्टूडेंट्स, यहाँ पे 33 है, यहाँ पे 29 है, तो बीच में कितने नंबर का डिफरेंस है, तो यहाँ पे कितने नंबर स्किप हुए हैं, 32, 31 एंड 30। तो यहाँ पे 3 जो नंबर हैं वो स्किप किए हैं। ओके, एंड यहाँ पे कौन सी काउंटिंग चल रही है, बैकवर्ड काउंटिंग। ओके, तो यहाँ पे देखिए 3 नंबर स्किप करके 29 आया, फिर यहाँ पे 3 स्किप किए 25, 3 स्किप किए 21 एंड 3 स्किप किए तो कितने 17, एंड अभी कितना स्किप करेंगे, 3 स्किप करेंगे तो कितना आ जाएगा, देखिए सिक्सटीन, फिफ्टीन, फोर्टीन, तो यहाँ क्या आ जाएगा? थर्टीन। तो इसका ऑप्शन क्या होगा आंसर? बी। ओके स्टूडेंट्स, इसका ऑप्शन क्या होगा? बी। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर फोर। इफ ये दो फिगर दी हुई है स्टूडेंट्स, इनका टोटल कितना है? One thousand one hundred seventy six and ये दो फिगर दी हुई हैं, ये दोनों फिगर क्या हैं? सेम है एंड इनका टोटल कितना दिया हुआ है? Seven hundred eighty four. Then इन दो फिगर का टोटल हमको निकालना है कि इनमें से कौन सा होगा इन दो फिगर का टोटल। ओके स्टूडेंट्स, तो क्या करेंगे, यहाँ पे क्या चीज़ हमको दी हुई है, आप यहाँ पे ध्यान से देखिए स्टूडेंट्स, ये दोनों फिगर एक जैसी हैं एंड इन दोनों का टोटल हमें दिया है सेवन हंड्रेड एटी फोर। तो यहाँ पे हमें एक एक दी है, तो हम इनमें से एक का वैल्यू निकालेंगे। तो क्या करेंगे इसके लिए, सेवन हंड्रेड एट्टी फोर है, ये दो का है, जब हमें एक का निकालना होता, होता है तो हम क्या करते हैं, इसको टू से डिवाइड। ओके, दो का दिया हुआ है, एक का निकालने के लिए क्या करेंगे, टू से डिवाइड। अब टू थ्री जा सिक्स। ओके स्टूडेंट्स, अब इसमें से बचा वन, ऊपर से आया एट, टू नाइन जा eighteen minus zero, next number four, two two जा फोर। ओके स्टूडेंट्स, तो ये हमारा कितना आ गया, एक जो फिगर है इसका वैल्यू कितना आया, थ्री हंड्रेड नाइन्टी टू। अब ये देखिए एक क्या है, थ्री हंड्रेड नाइन्टी टू, यहाँ पे हमें क्या दिया हुआ है, सेम फिगर है, तो ये हमारा थ्री हंड्रेड नाइन्टी टू है, तो ये हमारा कितना होगा, इन दोनों का टोटल हमको दिया है one thousand one hundred seventy six. क्या है, इन दोनों का टोटल है। ओके, अब इन दोनों के टोटल में से इसका वैल्यू हमको पता चल गया, कैसे, हमने इसको हमने जब डिवाइड किया तो हमारा एक का वैल्यू आ गया है ना। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें से थ्री नाइन्टी टू को क्या करेंगे, माइनस कर देंगे। ओके, तो सिक्स में से टू माइनस होगा तो कितना आ जाएगा, फोर। सेवन में से नाइन माइनस नहीं हो सकता तो क्या करेंगे, यहाँ से बोरो लेंगे तो यहाँ हो जाएगा सेवनटीन एंड यहाँ हो जाएगा ज़ीरो। तो सेवनटीन में से नाइन माइनस होगा तो कितना आएगा स्टूडेंट्स, एट। ओके, एंड यहाँ ज़ीरो है, यहाँ वन है, तो एक कितना बन जाएगा टेन, टेन में से थ्री माइनस होगा तो कितना आ जाएगा सेवन। तो ये हमारा कितना आ गया seven hundred eighty four. Okay, means हमें ये वाला पता था और ये वाला हमारा निकला, कितना निकला सेवन हंड्रेड एट्टी फोर। तो ये हमारा कितना आया है सेवन हंड्रेड एट्टी फोर। ये कितना आया एक, एक का निकला है सेवन हंड्रेड एट्टी फोर। तो दो का कितना हो जाएगा, तो हम क्या कर देंगे इसको सेवन हंड्रेड एट्टी फोर को हम टू टाइम्स ऐड कर देंगे। दो है ना, ये देखिए यहाँ पे दो फिगर हैं एक जैसी, तो हम इसको ऐड कर देंगे तो कितना हो जाएगा eight, four four eight, eight और एट सिक्सटीन का सिक्स, कैरी वन, सेवन और वन एट, एट और सेवन फिफ्टीन। तो देखिए हमारा आंसर कितना है one thousand five hundred sixty eight. तो यहाँ पे हम चेक करेंगे स्टूडेंट्स हमारा ये आंसर है इनमें से ऑप्शन कोई one thousand five hundred sixty eight, तो देखेंगे one thousand five hundred sixty eight, तो इसका हमारा आंसर क्या है ऑप्शन बी। नेक्स्ट देखेंगे question number five, monkey is the dash animal from the left. क्या है, monkey is the dash animal from the left. अब देखिए स्टूडेंट्स यहाँ पे एनिमल्स की लाइन लगी हुई है, आप देखेंगे तो लेफ्ट साइड हमारी कौन सी है, ये, ये हमारी लेफ्ट साइड हो गई एंड ये हमारी राइट साइड हो गई। ओके, एंड मंकी कौन से प्लेस पर है, monkey is the dash animal from the left means left से देखेंगे ये लेफ्ट है हमारा, फर्स्ट सेकंड थर्ड, कौन से प्लेस पर है, थर्ड प्लेस पर है। तो monkey is the third animal from the left, तो थर्ड यहाँ पर है, तो हमारा ऑप्शन क्या है, ऑप्शन सी। नेक्स्ट देखेंगे question number six, which pair of the object is most likely to have the greatest total weight, means किसका इसमें सबसे ज़्यादा वेट है। Which pair of the object is most likely to have the greatest total weight, means इन दोनों का हम टोटल करेंगे तो किसका वेट सबसे ज़्यादा है। तो यहाँ पे देखेंगे स्टूडेंट्स वन बलून है एंड वन वाटरमेलन है। ओके, एंड यहाँ पे मैथ्स की बुक है एंड न्यूज़पेपर है, बलून और न्यूज़पेपर है, एंड यहाँ पे है मैथ बुक एंड वाटरमेलन। तो इनमें सबसे ज़्यादा हैवी कौन, कौन किसका वेट होगा, मैथ की बुक एंड वाटरमेलन, क्योंकि देखिए यहाँ पे बलून जो होता है बहुत लाइट वेट होता है एंड यहाँ भी बलून है एंड यहाँ पे न्यूज़ पे, न्यूज़पेपर है, न्यूज़पेपर का भी वेट बहुत कम होता है। तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा वेट किसका होगा, मैथ की बुक एंड वाटरमेलन। तो इसका आंसर हमारा क्या होगा, ऑप्शन सी। ओके स्टूडेंट, तो ये थे स्टूडेंट्स हमारे लॉजिकल रीजनिंग सेक्शन से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस जो हमने आज सॉल्व किए। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching, bye bye.